Hello friends, welcome back to my channel और मैं हूं सुजाता। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं।
हमारे घर की जो पिल्लो होती हैं वो इस तरीके की येलो हो जाती हैं या उसमें येलो स्टेन्स पड़ जाते हैं, क्योंकि हम अपने बालों में हेयर ऑयलिंग करते हैं और जो हमारा कवर होता है वो इतना ठीक नहीं होता कि जो हमारी पिलो है वो सेफ़ रह सके। तो आप इन दोनों पिलो को देख सकते हैं, इनमें कितने ज़्यादा स्टेन्स पड़ चुके हैं और ये काफ़ी ज़्यादा पुरानी हो चुकी है। अब इन पुरानी पिलो को हम नया कैसे बनाएं, तो फटाफट। तो यहाँ पे मैंने दो पिलो लिए हैं दोनों दोस्तों, मैं दोनों पिलो को नहीं वॉश करूँगी इसलिए आपको डिफरेंस पता नहीं चलेगा। तो यहाँ पे हम एक पिल्लो को वॉश करेंगे और एक पिल्लो को ऐसे ही रख लेने देंगे, जिससे आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले आपको एक बकेट लेनी है, बकेट में आपको एकदम हॉट वाटर लेना है ना, जैसे गर्मा गर्म वाला पानी आपको यहाँ पे चाहिए। एक फुल बकेट आप ले लीजिए गर्म पानी की, उसमें आपको यहाँ पे ऐड करना है दो से तीन चम्मच के करीबन डिटर्जेंट। जो भी डिटर्जेंट आप यूज़ करते हैं वो वाला डिटर्जेंट ले लीजिए। फिर उसके बाद हम यूज़ करेंगे वाइट विनेगर। ये वाइट विनेगर आपको कहीं पे भी ग्रॉसरी शॉप में मिल जाएगा। तो यहाँ पे तीन से चार चम्मच के करीबन आप वाइट विनेगर ले लीजिए। वाइट विनेगर आपके पास नहीं है तो आप नींबू का रस ले सकते हैं। तो तीन से चार चम्मच हमें विनेगर लेना है। विनेगर के बाद अब हमें चाहिए यहाँ पे खाने का सोडा, जिसे हम बेकिंग सोडा भी कहते हैं। तो ये भी आपको आसानी से मार्केट में उपलब्ध हो जाता है। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे खाने का सोडा ले लिया है। अब क्या करेंगे, ये पानी काफ़ी ज़्यादा गर्म है तो इन सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ यहाँ पे आप किसी भी स्टिक की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लीजिए, क्योंकि पानी <laughs> बहुत ज़्यादा गर्म है।
तो
तो आपको यहाँ पे लेना है गर्म ही पानी। तो जब ये आपस में सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी तो उसके बाद अब हम क्या करेंगे, जो हमारी पिल्लो है, मैंने कहा यहाँ पे मैं एक ही पिल्लो को वॉश करके आपको बताऊंगी। तो इस पिल्लो को हम अच्छे से इसमें डिप कर लेंगे। थोड़ा सा आप कोई भी स्टिक वगैरह ले लीजिए, उससे ही डिप कीजिए, अदरवाइज़ आपका हाथ वगैरह जल जाएगा। तो अच्छे से हमें इसे पूरी तरीके से डिप कर लेना है। यहाँ पे मैंने पानी थोड़ा कम ले लिया है, बाद में इसे हम पूरी गर्म पानी से अच्छे से भर लेंगे बकेट को। अब क्या करना है दोस्तों, आपको इस पिल्लो को मिनिमम जब तक ये पानी अच्छे से ठंडा ना हो जाए, चार से पाँच घंटे आप इसे भिगा के छोड़ दीजिए, या आप रात को इस प्रोसेस को करें और ओवरनाइट आप इसे ऐसे ही छोड़ दें और ऐसे ही हम करेंगे। तो मैंने यहाँ कम से कम चार से पाँच घंटे इसको मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी। तो यहाँ पे मैं बाद में गर्म पानी इसमें थोड़ा ऐड कर लूँगी, क्योंकि इसमें पानी बहुत कम है, पानी आपको लेवल फुल रखना है। तो ओवरनाइट भिगाने के बाद अब इसे हम मॉर्निंग में वॉश करेंगे। वॉश आपको कैसा करना है, आपके पास यहाँ पे ऑटोमेटिक मशीन है आप उसका यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल मशीन है आप उसका यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे लिया है मैंने कम से कम एक चम्मच के करीबन डिटर्जेंट पाउडर। सिंपल हमको डिटर्जेंट पाउडर ही लेना है, तो थोड़ा सा मैं डिटर्जेंट पाउडर को मिक्स कर लेती हूँ और उसके बाद जो भी ये पिलो थी ये हम इसके अंदर डाल देंगे।
पिलो डालने के बाद आप इसे कम से कम 15 से 20 मिनट आप अच्छे से चला लीजिए, पिलो को वॉश कर लीजिए। आपकी पिलो देखिए बिना रगड़े, बिना हाथ की मेहनत के ये आसानी से साफ़ होने लग जाएगी। तो कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक हम पिलो को अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो इसका मैंने पानी ड्रेन आउट कर लिया है। अब मैं इसको ड्रायर पे डाल दूँगी कि अच्छे से ड्राई हो जाए। तो इसे हम फाइव मिनट के लिए ड्राई होने के लिए रख देंगे। तो ये हो चुकी है अब अच्छे से ड्राई। अब देखते हैं कि पिल्लो हमारी क्लीन हुई है कि नहीं हुई है। तो अब हम इस पिल्लो को निकाल लेंगे और पिल्लो को आपको कम से कम दोस्तों एक दिन की धूप पूरी दिखानी है। गर्म पानी इसके जितने भी बैक्टीरिया होते हैं सारे मर जाते हैं। तो अब हम इसे तेज़ धूप में अच्छे से सुखाने के लिए रख लेंगे कि अच्छे से हमारी जो पिलो है वो पूरी तरीके से अंदर तक ड्राई हो जाए, जो उसकी कॉटन है, फाइबर है, वो अच्छे से ड्राई हो जाए। तो ड्राई होने के बाद ये देखिए पिल्लो कितने अच्छे से क्लीन हो चुकी है, साफ़ हो चुकी है। पुरानी पिल्लो के कंपैरिजन ये कितनी ज़्यादा ब्राइट लग रही है, क्लीन लग रही है। तो इस तरीके से आप जितने भी आपके कपड़े हैं वाइट, उनको आप इस तरीके से क्लीन कर सकते हो, पिलो क्लीन कर सकते हो। और ये पिलो आप देख सकते हो, दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं कितनी नई जैसी हमारी पिलो लग रही है। तो आई होप दोस्तों आज का ये वीडियो आपको मेरा पसंद आया होगा। तो कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा।